गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो देखिए, आज हम एक Binomial distribution का क्वेश्चन करने वाले हैं आपकी बुक से, जो आपको लास्ट वीडियो में मैंने प्रॉपर्टीज़ में बताया था ना प्रॉपर्टी में फर्स्ट प्रॉपर्टी थी थियोरेटिकल फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन उसमें जो था कि it is based on binomial theorem तो how it is applied कैसे इसको अप्लाई करते हैं, कैसे हम फार्मूला इसके अंदर पुट करते हैं, एक क्वेश्चन से आपको ये क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, आपकी बुक में ये एग्जाम्पल नंबर 22 है है ना? इसमें आपको ये दिया हुआ है कि four coins were tossed 160 times कि फोर कॉइन्स है जो टोस किए जाते हैं टोस किए गए 160 times and the following results were obtained ये रिजल्ट ऑब्टेन हुए। अब देखिए क्या रिजल्ट ऑब्टेन हुए? नंबर ऑफ हेड्स आपको गिवन है ज़ीरो कि ज़ीरो हेड कितनी बार आया? सेवनटीन टाइम्स वन हेड कितनी बार आया? Fifty two times two head कितनी बार आया? फिफ्टी फोर टाइम्स और इसी तरीके से थ्री हेड कितनी बार आया? Thirty one times and four head कितनी बार आए? सिक्स टाइम्स देखिए ये क्वेश्चन में आपको क्लियरली गिवन है है ना? तो आपको क्या कहा है? ये जो गिवन है ना this is observed frequency distribution अब आपको क्या निकालना है? Fit a binomial distribution under the assumption that coins are unbiased कि आपका जो कॉइन है वो अनबाइस्ड है, ये मानते हुए आपने Binomial distribution आपने फिट करना है। अब देखिए, सबसे पहले हम इसमें क्या निकालेंगे? प्रोबेबिलिटी और ऑब्वियसली प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड क्या रहेगी? वन बाई टू है ना? एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल और we can say जो फेलियर है हेड आपका क्या है? सक्सेस फेलियर क्या है? टेल तो टेल की भी वन बाई टू रहेगी। तो देखिए, सबसे पहले इसने कहा under the assumption that coins are unbiased कि आपके कॉइन अनबाइस्ड हैं तो प्रोबेबिलिटी जो हेड के आने की है वो क्या है? वन बाई टू टेल के आने भी क्या है? वन बाई टू तो पी आपका हो गया वन बाई टू क्यू भी हो गया one by two in this case अब देखिए इसमें एक कैपिटल एन है और एक स्मॉल एन है। इसको आपने आइडेंटिफाई करना है which one is capital N and which one is small n है ना? अब यहाँ पे देखिए जो स्मॉल एन है वो क्या है? नंबर ऑफ हेड्स आपने चार कॉइन टोस करे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास कितने हेड आएंगे? चार। तो ये आपका है स्मॉल एन और जितने टाइम्स आपने टोस करा 160 टाइम करा 180 टाइम्स करा, जितने टाइम्स करा वो आपका होगा कैपिटल एन तो यहाँ पर देखिए आपका जो कैपिटल एन है वो कितना है? 160 I think clear हो गया होगा। स्मॉल एन रेफर्स टू कि आपके पास कितने पी आ सकते हैं, कितने आपको सक्सेस मिल सकती है, वो आपका स्मॉल एन है। और टोटल नंबर जितनी बार आपने कॉइन को टोस किया वो आपका कैपिटल एन है। अब देखिए ये फॉर्मूला पहले ही बताया था, Binomial distribution को फिट करने का ये फॉर्मूला है। Probability of x is equal to x is equal to N C x. Here n refers to number of success, x जो सक्सेस आप चाहते हैं या जो आपको मिल रही है, just like zero one two three four five, ये जो ये आपका स्मॉल एक्स है। क्यू रेफर्स टू फेलियर, कि आपका फेलियर है। ऊपर क्यू की पावर आपने ली है एन माइनस एक्स P की पावर क्या है? एक्स। ये हमारा फॉर्मूला है जिस फॉर्मूले से हम Binomial distribution को फिट करेंगे, ठीक है। और देखिए अब हमने इसमें क्या कहा, in order to obtain the expected frequencies, यहाँ पर हम एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हैं, ऑब्जर्व्ड गिवन है, तो हमें क्या करना है, we have to multiply each probability by n. Her probability को हमें एन से मल्टीप्लाई करना है। तो इस तरह से एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी की आपकी एक टेबल बनेगी जिसमें आपने लिखना है नंबर ऑफ हेड। देखिए जो टेबल ऊपर है ना ये क्वेश्चन में, यही टेबल आपको बनानी है। ये आपको गिवन है ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी, आपको निकालनी क्या है, एक्सपेक्टेड। तो यही आप टेबल बनाएंगे और लिखेंगे नंबर ऑफ हेड्स। तो यहाँ पर आपने लिखना है एन, एन अगर आपका ज़ीरो है, ठीक है, नंबर ऑफ हेड्स आपका अगर ये ज़ीरो है, मतलब आप क्या चाहते हैं आपके पास एक भी हेड ना आए, अगर ये है तो आप फॉर्मूला क्या पुट करेंगे, ये वाला, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी, इसका फॉर्मूला हमारा था capital N multiplied by small N C X Q की power N minus X P की पावर एक्स, इसमें आपने पुट करना है। अब यहाँ पर जो कैपिटल एन है वो कितना है, 160। आप क्या करोगे, 160 मल्टीप्लाइड बाय स्मॉल एन कितना है, 4, सी एक्स कितना है, 0, जो आप हेड चाहते हैं, नंबर ऑफ हेड जो आप चाहते हैं वो आपका स्मॉल एक्स है, तो four C zero. Again one by two, क्या वो आपका क्या है, वन बाई टू, तो वन बाई टू की power N minus X, N है आपका 4, एक्स है आपका 0, तो फोर माइनस ज़ीरो फोर हो गया। उसके बाद पी की पावर एक्स, तो वन बाई टू की पावर ज़ीरो। यहाँ पे देखिए एक्स क्या है, जो ये आपका ये ज़ीरो है ना, ये एक्स है 0 1 2 3 4 जो आपकी टेबल में है, जैसे यहाँ पर दिया हुआ था ना ये, this is your X, small X, 0 1 2 3 4, ये आपकी स्मॉल एक्स है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर 4 refers to N, small N is 4, C 0 0 आपका यहाँ से आया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बाकी चीज़ें तो हो जाएंगी, आप कहेंगे फोर सी जीरो कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये आपको लास्ट चैप्टर में मैंने बताया था, four C zero, C refers to combination. तो अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए फोर सी ज़ीरो को हमारा इस तरीके का फार्मूला होता है। ये आपका फोर सी टू मैंने सॉल्व किया है, फोर सी वन सॉल्व किया है। फोर सी ज़ीरो के लिए देखिए फोर सी ज़ीरो, इसका फॉर्मूला क्या होता है, जैसे फोर सी ज़ीरो करना है तो four factorial divided by four minus zero factorial multiplied by zero factorial, ठीक है। आ, तो इसको अब सॉल्व करेंगे। फोर फैक्टोरियल को अगर आपको ध्यान हम कैसे सॉल्व करते थे, four into three into two into one, ऐसे फोर माइनस ज़ीरो भी क्या होगा, फोर होगा, तो उसको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर आप फोर लेंगे, नीचे आप फोर फैक्टोरियल हो जाएगा, तो ये आपस में कट जाएगा, आंसर will be one. तो यहाँ पर आप जो फोर सी ज़ीरो है इसका आंसर आ जाएगा वन। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, one sixty multiplied by one by two की पावर फोर, तो देखिए one sixty multiplied by one हो जाएगा फोर सी ज़ीरो की जगह। उसके बाद मल्टीप्लाई वन बाई टू को आप फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, कट करेंगे, आंसर will be ten. तो ये आपका number of head zero term आए उसकी एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी कितनी है, टेन।
ऐसे ही अगला देखिए, नंबर ऑफ हेड आपका वन आए, ठीक है, वन आए, तो इसके लिए हो जाएगा वन सिक्सटी जो कैपिटल एन है मल्टीप्लाइड बाय फोर एन है जो है small N C one, one आपका क्या है, यही एक्स, वन बाई टू की power three, one by two की पावर वन। अब इस फोर सी वन को मेन सॉल्व करना है आपने, तो देखिए फोर सी वन को यहाँ सॉल्व किया है मैंने। फोर सी वन को कैसे सॉल्व करेंगे, <clears throat> four factorial divided by four minus one factorial multiplied by one factorial, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब देखिए फोर फैक्टोरियल को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, four into three into two into one divided by four minus one factorial, three आ जाएगा। थ्री को आप लिख सकते हैं three into two into one, three two one, three two one cut जाएगा, बचेगा क्या, फोर। तो फोर सी वन का जो आपका आंसर आएगा वो कितना आएगा, फोर। अब देखिए यहाँ पर वन सिक्सटी मल्टीप्लाइड बाय जो आपका है फोर सी वन की जगह फोर आ जाएगा, फिर वन बाई टू का फोर टाइम्स करेंगे। ये देखिए ये करके दिखाया है मैंने, वन सिक्सटी इंटू फोर, उसके बाद आपने वन बाई टू को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा आंसर will come forty. इसी तरीके से अगर आपका जो x है वो टू है, x अगर आपका टू है तो आप करोगे one sixty multiplied by four C two, one by two की power two, one by two की पावर टू, because P आपका टू है, पी मतलब आपको यहाँ पे टू चाहिए तो क्यू भी आपका क्या हो जाएगा टू। इसको आप सॉल्व करोगे तो आंसर will come sixty, ठीक है। इसी तरीके से देखिए फोर सी टू कैसे निकालेंगे, ऐसे फोर सी टू के लिए four factorial divided by four minus two factorial multiplied by two factorial, ठीक है। अब फोर फैक्टोरियल को आपने खोला तो four into three into two into one और फोर माइनस टू क्या होगा टू, इसको खोलोगे टू इंटू वन, ये टू इंटू वन ही हो गया टू फैक्टोरियल का, तो ये कट करके आपका क्या आएगा सिक्स, ठीक है। अब आप इसको पुट कर सकते हैं कि आपने यहाँ पर पुट किया वन सिक्सटी इंटू सिक्स और वन बाई टू को आप फोर टाइम्स करेंगे तो answer will come sixty. Similarly आगे होगा, यहाँ पे एक्स आपका हो जाएगा थ्री, तो one sixty into four C three, one by two की power one, one by two की पावर थ्री, इसको करेंगे फोर्टी, इसको इसी तरीके से करोगे तो आंसर will come ten. तो I think ये क्लियर हो गया होगा। इस क्वेश्चन को फॉर एग्जाम्पल आप करके एग्जाम्पल करके दे सकते हैं। अगर Binomial distribution का क्वेश्चन आता है और आपको लगता है सिक्सटीन मार्क्स के अकॉर्डिंग आपका मैटर नहीं बन रहा, तो आप ये क्वेश्चन एग्जाम्पल के फॉर्म में आप डाल सकते हैं। आ, इसी चैप्टर में जो थ्योरी दी है स्टार्टिंग में observe frequency distribution and expected frequency distribution, उसमें आपको ये एग्जाम्पल दिया हुआ है। तो ये एग्जाम्पल आप क्योंकि इजी सा है आप दे सकते हैं।